कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसका नंबर था दो सौ सड़सठ OWDC के बारे में। किसान साथियों, इस वीडियो पर मुझे बहुत कमेंट मिले हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा कि लोगों ने अपनी बेबाक राय दी, लेकिन मैं अपनी जगह सही हूं और चूंकि मेरी बात तथ्यों पर आधारित होती है हमेशा। किसान साथियों, मैं माननीय कृष्ण चंद्र जी का बहुत सम्मान करता हूं और इस बात के लिए आभारी हूं कि उन्होंने इतना अच्छा प्रोडक्ट किसानों के लिए दिया। लेकिन जो वीडियो इन्होंने बताई थी, ये वीडियो आप उनके चैनल पर जाइए और इस वीडियो को देखिए और इसके बाद आप मेरी ये वीडियो देखिए और फिर निर्णय लीजिए कि मैं जो कह रहा हूं क्या वो सही है या गलत है। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार। अब मैं आपको एक किसान की कहानी सुनाता हूं। ये किसान है रामचंद्र पाटीदार। अब आप मेरी छोटी सी ये बात सुनिए। जिस किसान की ये वीडियो दिखाई है उसका नाम है रामचंद्र पाटीदार, ग्राम रजूर और खरगोन मध्य प्रदेश के ये रहने वाले हैं। जब मैंने ये सूचना अपने ग्रुप में डाली तो उसमें ग्रुप में एक मेरे किसान हैं एडवोकेट श्याम सुंदर भटोरे। उन्होंने कहा कि रामचंद्र पाटीदार जी का खेत मेरे यहाँ से 15 किलोमीटर दूर है और मैं उन्हें अच्छी तरह जानता हूँ। उन्होंने जो कहा है वो शत प्रतिशत सही है। अब मैं बताता हूं कि उन्होंने क्या कहा है और कृष्ण चंद्र जी ने क्या दिखाया है। रामचंद्र जी ने 3000 पौधे लगाए हुए हैं 8 एकड़ में। दो वैरायटी हैं, ताइवान पिंक और वीएनआर बिही। ताइवान पिंक उनका आठ बाई पाँच पर है और वीएनआर दस बाई सात पर है। इस प्रकार उनके कुल पौधे हुए 3000। जब एक दिन मेरे पास मैसेज आया कि दादा मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूं और आपके कारण मेरी जो है ना इतनी अच्छी फसल हुई है और मैं सफल हुआ हूं। मैंने कहा भाई मैं तो आपको जानता तक नहीं, मैंने ऐसा क्या कर दिया? कहते नहीं दादा, आपकी वीडियो देख देख कर मेरा बाग संतुलित हुआ और अच्छा हुआ और आपका बहुत बड़ा योगदान है।
मैंने उनसे बात की और ये सब चीज़ें मैंने उनसे कहा कि आप मुझे ये बताएं, मैं इन सब चीज़ों को किसानों के साथ साझा करूंगा। तो मैंने उनसे कहा कि जो आप मुझे कह रहे हैं, क्या आप मुझे एक वीडियो में रिकॉर्ड कर दे सकते हैं? उन्होंने कहा दादा मैं अभी भेजता हूं। वो खेत पर गए और उन्होंने एक वीडियो मुझे भेजी। अब जब उनकी वीडियो आई तो चलिए पहले इस वीडियो को देखते हैं कि रामचंद्र जी क्या कह रहे हैं और आप स्वयं निर्णय लीजिए कि मेरे कहने का क्या तात्पर्य है। आइए देखते हैं रामचंद्र जी द्वारा भेजी गई वीडियो।
सभी किसान भाइयों को मेरा राम राम। मैं रामचंद्र पाटीदार, ग्राम रजूर, तहसील खरगोन, जिला खरगोन, मध्य प्रदेश। मेरे पास में ये आठ एकड़ खेत है, जिसमें मैंने वी एन आर बीही के तीन हज़ार पौधे लगाए हैं और थाईवान पिंक के तीन हज़ार पौधे लगाए हैं। और ये मैं पूरे आठ एकड़ में प्राकृतिक खेती, जीरो बजट खेती कर रहा हूँ। पिछले चार सालों से इसमें कोई रासायनिक, कोई केमिकल नहीं किया हुआ है। और इसकी जानकारी मैंने यूट्यूब के माध्यम से ली है, जिसमें सुभाष पालेकर जी के वीडियो, डॉक्टर किशन चंद्रा जी के वीडियो और हमारे डॉक्टर साहब अनिल त्यागी जी के वीडियो देख देख के मैंने जो जो उनके वीडियो से सीखा उसको मैंने मेरे खेत में अप्लाई किया, जिसका बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट सामने आया है। अभी तक मैंने मेरे खेत में ऐसी कोई बीमारी नहीं देखी, कोई दिक्कत नहीं सामने आई जिससे नुकसान हो। अभी तक एक भी ऐसी कोई बीमारी मेरे खेत में फसलों पर हावी नहीं हुई है। मेरी फसलों की प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज़्यादा है, उत्पादन क्षमता भी बहुत ज़्यादा है। ये थाईवान पिंक का अमरूद है, जिसकी उम्र अठारह महीने की हुई है।
जब उन्होंने ये वीडियो भेजी तो उन्होंने तीन नाम लिए। पहला नाम था पालेकर जी का, दूसरा नाम था कृष्ण चंद्र जी का और तीसरा नाम था मेरा। तो मैंने उनसे बात की कि आपने इसमें क्या-क्या करते हैं और ये पूर्णतः जैविक करने के लिए आपने क्या-क्या कार्य किया। देखिए, पालेकर जी प्राकृतिक खेती को सपोर्ट करते हैं, जीवामृत को सपोर्ट करते हैं, लेकिन उन्होंने जीवामृत लिया और जीवामृत का प्रयोग किया। ये प्रयोग किस प्रकार किया और कितने अंतराल बाद किया, कैसे किया, ये मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा।
जीवामृत ये पूरी बरसात देते हैं और एक एकड़ में 400 लीटर जीवामृत देते हैं। इसका स्प्रे भी करते हैं पौधों पर। अब आइए दूसरा कृष्ण चंद्र जी के इसमें क्या योगदान है। वो वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग करते हैं और सिंचाई में एक एकड़ में 1000 लीटर वो देते हैं और वेस्ट डिकम्पोजर 50 परसेंट का स्प्रे भी करते हैं। इसके अलावा वो वेस्ट डिकम्पोजर के दो प्रोडक्ट बनाते हैं। एक बनाते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट, जिसका वो 20 परसेंट का स्प्रे करते हैं महीने में एक बार, और एक बनाते हैं पत्तियों का रस, जिसका भी वो महीने में एक बार स्प्रे करते हैं। ये किस टाइम करते हैं, कैसे करते हैं, ये मैं बाद में बताऊंगा। किसान साथियों, मैंने उनसे पूछा कि आपका रुझान इस तरफ क्यों हुआ। उन्होंने मुझे बताया कि दादा, मैं पहले मिर्च की खेती करता था और मिर्च की खेती करते करते मेरा इतना बुरा हाल हो गया कि मेरे खेत में इतनी बीमारी हो गई और मुझे फ़ायदा होना बहुत कम हो गया। तब मैंने 2012 से ये खेती शुरू करनी। ये चीज़ ध्यान देने की है यहाँ पर कि 2012 से, और वेस्ट डिकम्पोजर कब आया था ये भी आप देखिए। 2012 से शुरू की, इन्होंने धीरे धीरे केमिकल को बंद किया और 2018 से इन्होंने पूर्ण रूप से केमिकल बंद कर दिया, जो इनका कहना है। उसके बाद इन्होंने क्या किया कि इन्होंने जीवामृत वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग करना शुरू किया, माइक्रोन्यूट्रिएंट बनाना शुरू कराया, उनमें मेरी वीडियो की भी कुछ सहायता ली और कटिंग प्रबंधन और जो बाकी प्रबंधन है वो मुझसे भी सीखा सीखा, ऐसा मुझे लगता है। तो मेरा योगदान इसमें तुच्छ है और मैं रामचंद्र जी का बहुत आभारी हूं कि उन्होंने मुझे इतना सम्मान दिया है। किसान साथियों, अब आइए इनकी थोड़ी सी जानते हैं आमदनी के बारे में। जब मैंने इनसे पूछा कि आपको इससे क्या फ़ायदा हुआ और कितनी आमदनी ले लेते हैं, तो बहुत जल्दी मैं आपको बताता हूं जो इन्होंने मुझे लिखकर भेजा है। उन्होंने बताया कि मेरे पास अमूमन तीन लाख फलों की बैगिंग हो रही है। जो तीन हज़ार पौधे हैं उनमें तीन लाख फलों की बैगिंग हो। इन्होंने कहा है कि एक फल 500 ग्राम का मानकर चलते हैं हम जो बैगिंग करवा रहे हैं। इस प्रकार मुझे कुल 1500 क्विंटल अमरूद मिलेगा। कहते हैं 1500 क्विंटल में से आप 300 क्विंटल खराब भी हो जाता है तो मुझे 1200 क्विंटल अमरूद मिलेगा, जो सही अमरूद होगा। और इसका भाव अगर मुझे 50 रुपए किलो भी मिल गया तो 60 लाख का मेरा अमरूद बिकेगा। ये है आठ एकड़ की कहानी जो उन्होंने मुझे बताई है।
मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, यहीं पर पूर्ण विराम देता हूँ इस बात को। अगर किसी को इस बात से ठेस लगती है कि मैंने ये गलत कहा है तो मैं उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। किसान साथियों, मैंने सच्चाई आपके सामने रखी है, आप देख सकते हैं और हमें इस बात की सराहना करनी चाहिए कि रामचंद्र जी ने एक मॉडल आप लोगों के सामने रखा है जो कि मिक्स मॉडल है और मैं भी इस पर कार्य कर रहा हूं। जीवामृत हमारी एंशियंट पुरातत्व टेक्नोलॉजी पर आधारित है, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं एक और एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं जो राजीव दीक्षित जी का है कि जीवामृत की जगह अगर आप जैविक खाद बनाते हैं तो उसके क्या परिणाम निकलते हैं। परिणाम आने में समय लगेगा, लेकिन मेरा प्रैक्टिकल शुरू हो चुका है और मैं इसको बना भी चुका हूं, पिछले दो महीने से बना रहा हूं। मेरा एक प्रोजेक्ट है पंजाब में, वहां पर मैंने यह कार्य शुरू किया है। आपको उसके रिजल्ट भी साझा करूंगा। किसान साथियों, ये थी मेरी प्रस्तुति वेस्ट डिकम्पोजर की सत्यता पर। जब मैंने अमित महिला जी से बात करी कि अमित महिला जी, क्या आपको मेरी इस बात से कोई दुख हुआ, उन्होंने कहा नहीं। और उन्होंने मुझे बताया कि मैं आपके पास 28-29 तारीख को एक दूसरा वेस्ट डिकम्पोजर पोस्ट कर रहा हूं जो कि इससे भी पावरफुल है और आप इसी तरह कार्य करते रहिए। उनको बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा और उन्होंने मुझे यह भी वादा किया है कि डॉक्टर कृष्ण चंद्र की मेरे से एक मीटिंग अवश्य कराएंगे जहां पर मैं अपनी जो मेरी जिज्ञासा है वो उनसे पूछ सकूं। देखिए, कुछ समस्याएं हैं जो पूरी बात अभी नहीं बनाना चाहते, कौन बना रहा है, किसने इसको पावरफुल बनाया है, ये एक समय ही बताएगा। थोड़े समय का इंतजार करिए, आपको प्रोडक्ट से मतलब होना चाहिए। आप इसे आइए मैं दिखाता हूं। ये जो मैंने 20 तारीख को वेस्ट डिकम्पोजर बनाया था, ये वेस्ट डिकम्पोजर बनाया था और ये मैंने बनाया था और मुझे ये आज, आज इसका सातवां दिन है और देखिए कितना अच्छा वेस्ट डिकम्पोजर बना है। मेरे बेटे ने बताया, चूंकि मैं बाहर था, कि ये तीसरे दिन ही इसमें रंग आना शुरू हो गया था और इसमें काफ़ी बुलबुले निकल रहे थे। बिल्कुल भीनी भीनी महक है, बहुत अच्छा है। लेकिन जो मुझे अमित जी ने बताया कि अगले वाला भी इसमें बहुत पावरफुल होगा, किसने बनाया है, क्या बनाया है, अभी इस बात पर चर्चा न करें, लेकिन इसमें योगदान जो हमारे वेस्ट डिकम्पोजर के जनक हैं डॉक्टर कृष्ण चंद्र जी का है, जिनका हम आभार व्यक्त करते हैं। अगर मेरी किसी बात से उनको ठेस लगी हो तो मैं उसके लिए भी क्षमा प्रार्थी हूँ। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।